कि नमस्कार फ्रेंज फ्रेंज आज हम निव ट्रिक्श से पोकेट लगाना बताएंगे तो चली विजिए को स्टार्ट करते हैं सेके य 1967 में या पैंट में किसी में भी पोकेट अगर लगाना चाहते हैं तो आप इस ट्रिक से लगा सकते हैं बहुत यदि एलắtा ट्रीक है फ्रॉ्ण्स सक्षावल रह ये पोक्तर से कुलिए फोल्ड करना रिजाल करनी और में देखिए इस तरह से अपने हाथ को रखना है और उपने हाथ को रखने के बाद हमें इस तरह से में एक्सेक्ट्रा मार्किंग करना है इस तरह से तो देखे फ्रेंस जो हमने मार्किंग किया है इसे डार्क करेंगे अब हम इसकी कटिंग करेंगे इसकी लंबाई है साड़े सत्रा इंच चोड़ाई है बारा इंच तो देखे फ्रेंस दोनों कपड़े को हमने इस तरह से अलग अलग रख दिया है तो देखे इस साइट से हम पांच इंच पे पिकलर आएंगे और हम इस साइड भी पाच इंच पे टिक लगाएंगे और यहाँ पे हम जहाँ टिक लगाएंगे थोड़ा सा इस तरह से कट लगा देंगे तो देखे फ्रेंज हमने दोनों में कट लगा दिये तो देखे यहाँ पे जहाँ पे हमने मार्किंग किया था कटिंग किया था उसी पे हम रख देंगे पोकेट को इस तरह से और इस पोकेट को भी इस साइड जहाँ पे मार्किंग किया था वहाँ पे रख देंगे इस पोकेट पे हम यहाँ पे पिन अप करेंगे तो देखे फ्रेंस हमने पिन अप कर दिया अब हम इसी पर सिलाई करेंगे तो देखे फ्रेंस अब हम इस पोकेट को जो पिन्स अटाइज किये थे यहां से इस पर सिलाई लगाएंगे तो देखे फ्रेंस हमने इसे अटाइज कर दिया है जैसे हमने इसे किया इसी तरह से हम यह दूसरे भाग को भी सिलाई कर देंगे हैं शिलाई लगा दिये दोनों पोकेट में अब हम इसे इस तरह से उल्टा करेंगे उसके बाद यह दूसरा जो पोकेट है इसे जी उल्टा करके इसके उपर में इस तरह से रख देंगे और अब हम यहां से लेके इस साइड से लेके यहां तक सिलाई कर देंगे लेखिए फ्रेंज हमने सिलाई कर दिया है अब हम इसे इस तरह से कर देंगे सीधा और यहां से देखिए यह हमारा पॉकेट बनके तयार है अगर आप ड्रेस में लगाना चाहता है तो आप इसी ट्रिक से लगा सकते हैं ड्रेस में भी तो फ्रेंज आप लोगो यह हमारा पॉकेट लगाने का नया तरीका कैसा लगा प्लीस अगर आप लोग वीडियो को फूल वाच कीजिए थाकि हमें भी मोटिवेसन मिले तो फ्रेंज वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर कॉमेंट जरूर करें चैनल पे नया है तो सब स्क्राइब को जरू करें तो फ्रेंट्स मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाइब